हेलो फ्रेंड्स, एडवेंट इन्फॉर्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक्ने वुल्गारिस ब्लैक हेड के बारे में, जो आपके चेहरे पे मुहासे हो जाते हैं का, काफ़ी गंभीर मुहासे होते हैं, उससे कैसे निजात पाया जाए, आज हम उसी के बारे में बात करेंगे दोस्तों। दोस्तों, आज हम बात करेंगे रेटिनो क्रीम के बारे में। तो आइए जानते हैं दोस्तों, रेटिनो क्रीम है क्या और ये कैसे हमारे चेहरे पे काम करता है, इसका इस्तेमाल करेंगे, इसके साइड इफेक्ट क्या है, इसके कंपोजिशन क्या है और इसे कैसे हम अपने चेहरे पे इस्तेमाल करेंगे, आइए जानते हैं दोस्त। रेटिनो ए जेल ये दो प्रकार में मार्केट में उपलब्ध है। ये 0.025 परसेंट में अवेलेबल है और 0.05 परसेंट में। इसका कॉम्बिनेशन है दोस्तों ट्रिटेनोइन, जो आपके चेहरे को मुहासे से खत्म करता है और काफी असरदार और बेहतरीन काम करता है। रेटिनो ए क्रीम ये मुहासों की निशान को खत्म करना है, त्वचा और गोरा बनाता है, त्वचा की को पतला और झुर्रियाँ, काले धब्बे और छिद्र और बहुत सारे स्किन डिजीज से संबंधित समस्याओं में रेटिनो ए क्रीम बहुत ही अच्छे काम करता है दोस्तों। रेटिनो ए इसे यूज करते समय मुहासों पैदा करने वाले नेचुरल पदार्थ को यह कम करता है, रोक देता है और आपके चेहरे को और सुंदर बनाता है दोस्तों। Retino A cream made in India by Johnson and Johnson private limited द्वारा इसे बनाया गया है दोस्तों। इसे जॉनसन एंड जॉनसन मार्केट में उपलब्ध कराया है दोस्तों। मैं पहले बता चुका हूं, इसकी कंपोजिशन ट्रिटोनोइन 0.05 परसेंट इक्विवेलेंट क्रीम बेस। दोस्तों, यह क्रीम बच्चों से दूर रखें और 12 साल से कम उम्र के बच्चों को इसे इस्तेमाल न करने दें। फॉर एक्सटर्नल यूज ओनली, बाहरी चेहरे पे ही इसका इस्तेमाल करें। इसका मैक्सिमम रिटेल प्राइस है वन फिफ्टी फाइव रुपीज और इसकी एक्सपायरी डेट है दोस्तों मार्च 2018। तो आइए जानते हैं इसका कुछ प्रिकॉशन भी है दोस्तों। डायरेक्शन फॉर यूज, यह क्रीम दिन में दो बार इस्तेमाल होता है दोस्तों, एक बार रात में सोते समय और एक बार दिन में सुबह उठने के बाद इसका इस्तेमाल करते हैं दोस्तों। 15 से 20 मिनट तक इसका जहां आपका स्किन पे वेलगेरिस एक्ने निकला हुआ है दोस्तों, उसको रब करते हैं और रब करने के बाद इसे छोड़ देते हैं दोस्तों। दोस्तों इसका कुछ प्रिकॉशन भी है। रेटिनो ए जेल आंखों से दूर रखें। यह जेल 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को न यूज करें। जो व्यक्ति ऊपरी परत को हटाने के लिए कोई भी क्रीम इस्तेमाल करता हो तो रेटिनो ए क्रीम का इस्तेमाल न करें। त्वचा की लाली, सूखी और परतदार त्वचा और एक्जिमा में इसका इस्तेमाल न करें। दोस्तों, जो गर्भवती वोमेन्स होती हैं वो भी इसका इस्तेमाल न करें। ज़्यादा हो तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों, इस डब्बे के अंदर एक पर्चा है, इसके द्वारा भी आप जाके रीड करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे दोस्तों इस पर्चे के अंदर भी बहुत सारा दिया हुआ है, आप इसे पढ़ के भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे इसमें दिया है दोस्तों, Retino A should be applied once a daily in the evening before bed time in only in sufficient quantity to the to tightly coverage the affected area. Prior to treatment with Retino A, area being treated should be thoroughly cleansed with water and mild soap. The treatment area should be washed no more than twice a day. After washing, the skin should be dried. इसके अलावा दोस्तों इसमें बहुत सारे चीज दिया है, आप इससे पढ़ के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लाइक करें, शेयर करें और आगे जानने के लिए एडवेंट इन्फो हब को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।